इसके अलावा अगर हम देखें तो hascol ने जो है वो लेटर जारी किया है। hascol को 90 दिन का टाइम दिया गया था, 90 डेज़ का टाइम दिया गया था, जो एक्सपायर होना था सितंबर के महीने में, और hascol ने जो है वो बिल आखिर जो है वो मामला अपने तय कर लिए हैं और एक ऑडिटर असाइन करके जो है उन्होंने अपने फाइनेंशियल जो है वो ऑडिट करा लिए हैं और उन्होंने जो है वो लेटर दिया है जिसके तहत आ, उनका उनकी जो बोर्ड ऑफ मीटिंग है वो 23 अगस्त बरोज़ मंगल को है। और इसमें जो हम मामला देखेंगे तो आ, सबसे पहले जो रिज़ल्ट आएगा वो 30 जून 2021 का, इसके बाद 9 महीने का रिज़ल्ट आएगा 30 सितंबर 2021 और फिर पूरे साल का जो रिज़ल्ट आएगा 31 दिसंबर 2021 का ये जो पूरा रिज़ल्ट आएगा। और इसके साथ साथ जो है कंपनी कंसिडर कर रही है रिस्ट्रक्चरिंग प्लान। जो मैनेजमेंट है वो hascol की चेंज हुई है तो वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी किस्म का रिस्ट्रक्चरिंग प्लान लेकर आएँ। तो 23 तारीख जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रूशल है, इसमें देखना है कि 23 तारीख को ऐसे क्या इकदाम आएंगे और ऐसा क्या डिस्क्लोजर आएगा कंपनी की इंतज़ामिया की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से कि वो रिस्ट्रक्चरिंग किस तरह से कर रहे हैं। रिस्ट्रक्चरिंग के लिए इनको बेसिकली फंड्स के फंड्स दरकार होंगे और जिस हिसाब से हम देख रहे हैं पूरी दुनिया में जो है इन्फ्लेशन के नंबर्स बढ़ते जा रहे हैं, इंटरेस्ट रेट बढ़ता जा रहा है, क्रूड ऑयल भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है। जिस तरह हमने आपसे कल के प्रोग्राम में कहा कि दो इदारे हैं, एक जो है वो क्रूड ऑयल में तेज़ी देख रहे हैं, एक जो है वो क्रूड ऑयल में डिमांड की कमी देख रहे हैं। तो ये चीज़ें भी हैं, ये मामला भी हैं। तो क्रूड ऑयल काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट करेगा। इन हालात में जो है इनको फंडिंग किसे मिलेगी, क्या होगा, तो ये अनवेल होना अभी तेईस तारीख को बाकी है। इन्होंने जो है वो इकतीस दिसंबर 2021 तक का, यानी पिछले साल तक का जो है वो रिज़ल्ट अनाउंस करना है तेईस तारीख को। उसके बाद के जो रिज़ल्ट है, इसके बाद की जो अर्निंग है वो भी मालूम होना बाकी है। कंपनी देखे तो मुसलसल जो है वो प्रेशर में है और कंपनी जो है वो काफ़ी ज़्यादा लॉस कर चुकी है और इसमें जो है वो चंद स्कैंडल्स भी आए हैं। अगर हम देखें तो बैंकों से डिफ़ॉल्ट भी है, तो ये काफ़ी ज़्यादा मामला इसके ख़राब हैं। तो ये पूरे पूरी चीज़ें देखनी है कि किस तरह से कंपनी जो है अपने आप को रिस्ट्रक्चर प्लान करती है। ऐसा ना हो कि कंपनी जो है वो दोबारा राइट शेयर दे दे। hascol का आप लोग के साथ डेटा शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो उसका करंट रेट जो चल रहा है वो चार आशारिया नब्बे रुपये का चल रहा है। पी रेशो जो मल्टीपल है वो नॉन एप्लीकल एप्लीकेबल है और एक्सपेक्टेड भी जो है वो नॉन एप्लीकेबल है। इसका रीज़न ये है कि कंपनी की जो अर्निंग है वो नेगेटिव है, कंपनी नुकसान में है और कंपनी जो है वो एक तरह से यानी बैंकों को जो है मकरूज़ है बैंकों के आगे। पेमेंट जो है इसका पे आउट अगर हम देख लें तो।
अक्टूबर 2019 में इसने 400 परसेंट राइट शेयर दिए थे। राइट शेयर और बोनस जो है वो कंपनी को लॉन्ग टर्म जो है उसकी अर्निंग डिवाइड कर देते हैं। जितना परसेंट जो है राइट शेयर और बोनस कोई कंपनी देगी तो उतना परसेंट जो है उसका फ्री फ्लोट डिवाइड हो जाएगा। जो अर्निंग है वो उस परसेंट से, उस तनासुब से डिवाइड हो जाएगी। तो आखिरी जो उन्होंने राइट शेयर दिया था वो 400 परसेंट का राइट शेयर दिया था अक्टूबर 2019 में। इसके बाद अगर हम देखें, इससे पहले अगर हम देखें तो अप्रैल 2019 में 10 परसेंट बोनस दिया, फिर अक्टूबर 2018 में 25 परसेंट बोनस दिया, दो अप्रैल 2018 में अगर हम देखें तो 35 परसेंट डिविडेंड दिया। इसके बाद सितंबर 2017 में हम देखें तो 20 परसेंट राइट दिया, अगस्त 2017 में देखें तो 35 परसेंट डिविडेंड दिया, मार्च 2017 में देखें तो 35 परसेंट डिविडेंड, अगस्त 2016 में देखें तो 35 परसेंट डिविडेंड, मार्च 2016 में देखें तो 35 परसेंट डिविडेंड। टोटल जो इसके शेयर्स हैं उसका 60 परसेंट जो है वो फ्री फ्लोट खड़ा है और काफ़ी ज़्यादा शेयर्स हैं, शेयर्स की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है और मैनेजमेंट के पास कम शेयर्स हैं। 50 परसेंट से जो अंडर होते हैं फ्री फ्लोट वो कंपनीज जो है वो ज़्यादा सुथरी कहलाती हैं, इसलिए क्योंकि मैनेजमेंट के पास ज़्यादा कंट्रोल है और मैनेजमेंट अपनी कंपनी पे ज़्यादा भरोसा करती है, अपनी कंपनी को जो है वो आगे प्रॉस्पर होता हुआ देखती है। ये एक साइन होता है कि जितना फ्री फ्लोट कम होगा उतना ज़्यादा जो है वो बेनिफिशियल होगा। अभी हम देखें तो आर्डोस पाकिस्तान जो है वो भी अपना बाय बैक के ज़रिए 25 परसेंट स्टेक जो है वो मार्केट से उठा रहे हैं। जो करंट रेट चल रहा है आर्डोस पाकिस्तान का वो छब्बीस रुपये का है और कंपनी जो है वो बाय बैक कर रही है वो उनतीस रुपये से। तो जितना फ्री फ्लोट कम होते जाएगा, कंपनीज के पास जितने शेयर्स होंगे, उनकी इंतज़ामिया के पास जितने शेयर्स होंगे, तो वो एक अलामत है, एक साइन है कि कंपनी जो है वो प्रॉस्पर कर रही है और आगे जाके उसके चांसेस हैं प्रॉस्पर करने के। इस वजह से कंपनी की मैनेजमेंट का अपनी कंपनी पे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस है। ये सारे मामला देखने हैं, नई इंतज़ामिया है, नई मैनेजमेंट है, किस तरह से बैंकों को जो है, बैंकों से जो पैसा लिया गया है, बोरो किया गया है टाइम आफ्टर टाइम, वो कैसे जो है वो रिटर्न करेंगे। आया इस बार वो दोबारा तो कहीं राइट शेयर तो अनाउंस नहीं कर देंगे, अगर करेंगे तो कितना परसेंट राइट शेयर अनाउंस करेंगे, राइट शेयर अनाउंस कर लेंगे, इससे शेयर होल्डर को कितना फ़ायदा होगा या कितना नुकसान होगा, इन्वेस्टर जो है वो दोबारा तो स्टक नहीं हो जाएगा। जिस हिसाब से हमने देखा कि 400 परसेंट राइट दिया, इसके बाद ये कंपनी के शेयर्स के रेट जो है वो ज़वाल पजीर है और इन्वेस्टर ने जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा लॉस किया है।